कहानी सिंगल पेरेंट की कम उम्र में एक लड़की की शादी होती है। एक साल बाद वह एक लड़की को जन्म देती है और चार साल बाद एक और लड़की को जन्म देती है। एक दिन उसका पति रात को शराब पीकर घर आता है और उसे पीटता है। उनकी दोनों बेटियां डर जाती हैं और फिर हर दूसरे दिन ऐसा ही होने लगता है। काफी सहन करने के बाद आखिरकार वह दिन आता है जब वह अपनी सारी हिम्मत जुटाती है और अपनी बेटियों की खातिर उस आदमी को हमेशा के लिए छोड़ने का फैसला करती है और फिर कभी पीछे मुड़कर नहीं देखती। लेकिन कहानी यहाँ खत्म नहीं होती और नहीं संघर्ष यहीं खत्म होता। वह उनतीस साल की थी, उसकी दो बेटियां थीं और उसे चिंता थी कि वह उन्हें अच्छा भविष्य कैसे दे पाएगी। लेकिन उसने उम्मीद नहीं खोई। उसने अपने लिए काम ढूंढा। वह पूरे दिन चार से पाँच स्थानों पर काम करती। वह अपनी बेटियों को अच्छी शिक्षा देने के लिए जीतोड़ मेहनत प्रयास करती और अब वर्तमान में उसकी बड़ी बेटी गुरुग्राम में एक अच्छी कंपनी में काम करती है और छोटी एक मेडिकल कॉलेज में है। उसने कभी उम्मीद नहीं खोई, वह किसी से नहीं डरी। उसने अपने दम पर अपना सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन किया और वह अभी भी कर रही है। उन्होंने अपना जीवन बलिदान कर दिया ताकि उनकी बेटियां अपने पैरों पर खड़ी हो सकें और उन्हें उन चीज़ों का सामना न करना पड़े जो उन्होंने झेली है। यह कहानी हमें सिखाती है कि कभी हार मत मानो, कभी किसी से मत डरो।